जय माता दी, जय माँ कामाख्या। देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से आप धार्मिक विचार सुन रहे हैं। <clears throat> हमारे पास बहुत से प्रश्न आते हैं। अधिकांश प्रश्न ऐसे होते हैं आज के ज़माने में कि जब से हमने विवाह किया है तब से हमें कष्ट ही कष्ट, हमने कभी सुख देखा ही नहीं। ऐसा क्यों हो रहा है? बच्चे भी पैदा हो गए फिर भी सुख नहीं देखा। और आज विवाह को कोई बोलता है पाँच साल हो गए, कोई बोलता है आठ साल हो गए, कोई बोलता है दस साल हो गए, परंतु हमने सुख नहीं देखा है। तो इसका क्या कारण हो सकता है? तो आज हम इसी रहस्य के ऊपर आपसे चर्चा कर रहे हैं कि सर्वप्रथम विवाह होने के बाद यदि पति या पत्नी दोनों को सुख नहीं मिला है, इसका मतलब है कि दोनों की जन्म पत्रिका में ग्रह नक्षत्रों का मेल नहीं है, इसलिए सुख की प्राप्ति नहीं होती है। और जब ग्रह नक्षत्रों का मेल नहीं होता है तो ग्रह आपस में एक दूसरे के विपरीत होते हैं, नक्षत्र एक दूसरे के विपरीत होते हैं, इसलिए भी सुख नहीं मिलता है। तो नौ ग्रह शांति यज्ञ हर महीने आपको कराना चाहिए। यदि आप सुख चाहते हो विवाह के बाद में, तो महीने में एक बार सत्यनारायण भगवान की कथा अमावस्या के दिन अवश्य कराया करो। और एक ब्राह्मण जो मंदिर में सेवा करने वाला है उसको भोजन अवश्य कराया करो। और यदि संभव हो सके तो गाय को हरा चारा खिलाया करो, गाय को रोज गुड़ के, के साथ में रोटी अवश्य दिया करो, कुत्ते को एक रोटी अवश्य दिया करो, चिड़िया, पक्षी, कौवे, कबूतर जो भी हो उनको अनाज का दाना अवश्य दिया करो। और जहाँ पर चींटियाँ होती है, लाल चींटी हो काली चींटी हो, वहाँ पर आप कसार बना करके उनके बिल पे अवश्य छोड़ा करें हर शनिवार के दिन, ताकि घर में सुख समृद्धि शांति मिल सकती है। और साथ ही साथ में मछलियों को आटे की गोली बना करके भी देना चाहिए महीने में एक दिन, या तो अमावस्या के दिन या पूर्णिमा के दिन। इससे भी पति पत्नी के बीच में सुख मिलेगा और समृद्धि आएगी। कई बार ऐसा भी होता है कि आपने विवाह गलत कर लिया हो, गलत मुहूर्त में विवाह कर लिया हो, गलत नक्षत्र में विवाह कर लिया हो, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि स्त्री जिस समय विवाह हो रहा हो उस समय पे स्त्री मासिक धर्म से हो, या उसके सात दिन पूरे नहीं हुए हो, फिर भी उसने फेरे ले लिए हो, ऐसी अवस्था में भी दोनों के बीच में जिंदगी में कभी भी सुख की प्राप्ति नहीं होती है। तो ऐसा विवाह नहीं करना चाहिए। और यदि कर लिया है तो किसी भी ज्योतिर्लिंग पे जाकर के, किसी भी ज्योतिर्लिंग पे जाइए और ज्योतिर्लिंग पर जाकर के आपको रुद्र अभिषेक करवाइए कम से कम पांच, तब जाकर के आपको इस पाप कर्म से प्रायश्चित होता है। घर में यदि सुख शांति नहीं है, पति पत्नी में झगड़ा होता रहता है, तो समझो आपने अमावस्या के दिन भी सहवास और संभोग किया है। यदि अमावस्या के दिन कोई भी जोड़ा, कोई भी पति पत्नी सहवास संभोग करते हैं तो घर में क्लेश, दुख, अशांति अवश्य आती है। मानो या न मानो, यह पूर्णतः सत्य है। और अपनी कमाई का पाँच प्रतिशत हिस्सा दान धर्म में लगाना चाहिए, पुण्य के काम में लगाना चाहिए, मंदिर निर्माण में लगाना चाहिए, भोजन कराना चाहिए, ताकि आपको सुख, समृद्धि और शांति मिल सके। जय माता दी, जय माँ कामाख्या।